सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। सबको जय मसीह की। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आदम और हवा ने कौन सी चीज़ों को खोया। बाइबल बताती है कि जब आदम और हवा ने पाप किया तब उन्होंने अपने आत्मिक जीवन को खो दिया। परमेश्वर के वचन में लिखा है, जब हम पहला पतरस दो अध्याय वचन दो को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, नए जन्मे हुए बच्चों के समान निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो ताकि उसके द्वारा उद्धार पाने के लिए बढ़ते जाओ। परमेश्वर का वचन बाइबल बताती है कि जब आदम और हवा ने पाप किया, उन्होंने परमेश्वर की संगति को खो दिया। जब हम उत्पत्ति तीन अध्याय वचन आठ को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, तब यहोवा परमेश्वर जो दिन के ठंडे समय वाटिका में फिरता था का शब्द उसको सुनाई दिया। तब आदम और उसकी पत्नी वाटिका के वृक्षों के बीच यहोवा परमेश्वर से छिप गए। परमेश्वर का वचन बाइबल बताती है कि जब आदम और हवा ने पाप किया तो परमेश्वर ने उन्हें अदन की वाटिका से निकाल दिया। जब हम उत्पत्ति तीन अध्याय वचन तेईस को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, इसलिए यहोवा परमेश्वर ने उनको अदन की वाटिका में से निकाल दिया कि वह उस भूमि पर खेती करे जिसमें से वह बनाया गया था।